हेलो बच्चों, newlight के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। और मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूं 10 का दम का सन। और प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है all India NEET topic test series का एक ग्यारहवां पेपर था, जो कि 19 नवंबर 2023 को हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों में ही कट हुआ था। पेपर का ही बढ़िया था, आप सबने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले हमारे तीन सीनियर साथी संगम सर, शैलेंद्र सर और मनीष सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे, जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बहुत बढ़िया नाइस पेपर एक्सप्लेन करने के लिए। और उसके बाद ही हमारे डायरेक्टर सर का लोगो मिशन neet 2024 आप देख सकते हैं, उसके बाद BIOLOGY का स्केच आप देख सकते हैं, ठीक। और उसके बाद ये neet 10 का दम देख सकते हैं। और उसके बाद आपके सामने ये रहा पहला सवाल। पहला सवाल आपके सामने लिखा बच्चों कि cancer type of non infectious disease, ये बात आपकी बुक की लाइन है, ये तो ठीक है, पहली बात ये तो ठीक है, लेकिन cancer is not cause by infection of pathogen नहीं। जब आप पैथोजन की बात करते हो बच्चों, पैथोजन की, तो जब आप पैथोजन की बात करते हो तो इसमें आपका वायरॉइड्स भी आएगा, वायरस भी आएगा, पैथो, और उसके बाद से आपका प्रियॉन्स भी आएगा। और इसके अलावा वो सारे लिविंग जो डिजीज काज करें, लिविंग डिजीज काज करने वाले, जैसे बैक्टीरिया हो सकता है, प्रोटोजोआ हो सकता है, फंजाई हो सकता है, ठीक, ये हो सकते हैं। तो पैथोजन में आपने आपकी बायोटेक में लिखा है कि that is some retrovirus which have the ability to transform normal cell to cancer cell. कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो नॉर्मल सेल को कैंसर सेल में कन्वर्ट कर, मतलब कैंसर काज कर सकते हैं। तो क्या हम, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि वायरस अगर एक पैथोजन है तो क्या वायरस के द्वारा, सारे वायरस नहीं, केवल कुछ ही वायरस हैं जो कैंसर काज कर रहे हैं, इसका मतलब ये इस कारण से नॉन इन्फेक्शियस नहीं है, इन्फेक्शन से होता। अब समस्या ये है सर कि इन्फेक्शियस और नॉन इन्फेक्शियस की परिभाषा क्या है, हमें बताइए। तो इन्फेक्शियस डिजीज की परिभाषा ये है बच्चों कि ऐसी बीमारी जो किसी पैथोजन के इन्फेक्शन से हो और साथ ही साथ वो किसी डिजीज पर्सन से किसी हेल्दी को ट्रांसमिट हो डायरेक्ट कांटेक्ट से, वो होता है इन्फेक्शियस। कैंसर केस में आप देख सकते हैं कि पैथोजन के द्वारा ये हो तो रहा है, ठीक, कुछ पैथोजन, सारे पैथ, सारे वायरस नहीं है और कुछ और सारे बैक्टीरिया भी नहीं है, लेकिन ये किसी डिजीज, किसी कैंसरस पेशेंट से किसी हेल्दी में कैंसर ट्रांसफर नहीं होता, इसलिए ये नॉन इन्फेक्शियस है। बात को समझिए। तो इन्फेक्शियस और नॉन इन्फेक्शन की परिभाषा ये हुई कि ऐसी बीमारियां जो किसी पैथोजन के संक्रमण से हो और किसी डिजीज से ट्रांसमिट हो हेल्दी को, तो इसे बोलते हैं इन्फेक्शियस। और ऐसी बीमारियां जो इन्फेक्शियस, जो किसी पैथोजन के इन्फेक्शन से हो और किसी डिजीज से हेल्दी को ट्रांसफर ना हो, तो उन्हें बोलेंगे क्या चिन्ह। तो कैंसर केस में एक केस है, दूसरा केस नहीं है। ये पैथोजन के संक्रमण से तो हो सकता है लेकिन ये ट्रांसमिट नहीं होता, इसलिए नॉन इन्फेक्शियस है, इसलिए ये सेंटेंस ही गलत लिखा है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है। हालांकि सॉल्यूशन में इसका आंसर 4 दिया गया था, बाद में इसका आंसर जो है चेंज किया गया है, ठीक है। 108 का सेकंड आंसर है भाई, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दिए गए हैं आपके तीन ऑर्गेनिज्म। देखने से तो ये लग रहा है कि भाई ये सब के सब यूनिसेलुलर हैं, पहली बात ये सब के सब यूनिसेलुलर हैं और ये सभी जो है प्रोकैरियोट है तो मोनरा के सदस्य हैं पहली बार। लेकिन ये सारे के सारे बायो फर्टिलाइजर के हेडिंग में लिखे हैं तो ये सारे के सारे बायो फर्टिलाइजर हो गए। अब देखिए जो एनाबीना है ये ऑटोट्रॉफिक है ड्यू टू क्लोरोफिल ए, ये फोटोसिंथेटिक है, ऑक्सीजन इवॉल्वर है, और एजोस्पाइलम ये फ्री लिविंग बैक्टीरिया होते हैं, फ्री लिविंग बैक्टीरिया जो कि नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, लेकिन ये हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया है भाई। अब इससे क्या मालूम चला कि सभी हेटेरोट्रॉफिक नहीं है, इससे क्या मालूम चला कि सभी ऑटोट्रॉफिक नहीं है। अब भैया देखिए मैं बोल रहा हूँ कि मुंद्रा का सदस्य है, प्रोकैरियोट है, यूनिसेलुलर है, और बायो फर्टिलाइजर की हेडिंग में तो आप पढ़ ही रहे थे, तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। तो ए एंड बी हमारा आंसर कहाँ दिख रहा, ये रहा आपके सामने सेकेंड आंसर। अब देखिए ये रहा आपके सामने अगला सवाल, With following is not a species of malaria causing plasmodium. आपकी बुक पे मले-, प्लाज्मोडियम, ठीक, प्लाज्मोडियम जो कि एक आपका स्पोरोजोअन है, किसका मेंबर है ये, स्पोरोजोआ का। और स्पोरोजोआ क्या है भैया, एक प्रकार का प्रोटोजोअन है। और ये क्या है, जो कि प्रोटिस्टा में रखा गया है। तो प्लाज्मोडियम की आपकी बुक में जो है तीन स्पीसीज दी गई हैं, एक है वाइवक्स और आपकी मलेरिया और एक है फैल्सीपेरम, ठीक, लेकिन एक स्पीसीज और होती है ओवल, ठीक, ये चार स्पीसीज होती हैं। फैल्सीपेरम जो है ये मैलिग्नेंट काज, ये मैलिग्नेंट मलेरिया है, दैट इज मोस्ट डेंजरस, ठीक है, ये मोस्ट डेंजरस मलेरिया है। तो वाइवेक्स यहाँ कहीं नहीं है, हमें फैल्सीपेरम पहला दिख गया, हमारा एक सही हो गया। मेलाई जो है ये बुचरेरिया की स्पीसीज है भाई, बुचरेरिया बेनक्राफ्टी, दो स्पीसीज आपकी बुक में दी गई, बेनक्राफ्टी और मेलाई, ठीक है। तो भाई ये तो गलत हो गया। बेलाडोना आपने पढ़ा था सोलेनेसी में, एट्रोपा बेलाडोना, तो ये भी नहीं है। और इसी चैप्टर आपने पढ़ा पेपेवर सोमनीफेरम जो कि पॉपी प्लांट है जिससे ओपियम निकलता है, तो ये भी गया काम से मैदान से। तो हमें तो सिर्फ एक ही सही दिख रहा है। कहाँ मेरा आंसर है? अरे यार ओनली ए नहीं आ रहा, ये क्या मतलब है, क्या गड़बड़ कर रहा हूं मैं। और ये फिर से देखें, which one of following is not a, अच्छा नॉट ए पूछा गया है, इन चारों में से कौन सी स्पीसीज मलेरिया काजिंग की नहीं है। तो अब देखिए हमसे हो गई गलती, इसका मतलब ये तीनों काजिंग नहीं है, तो हमारा आंसर बी सी डी। कहाँ है बी सी डी, ये है सेकंड ऑप्शन। तो देखिए बच्चों आज मैं ठीक से आप सेंटेंस नहीं पढ़ा इसलिए मेरा ही एक झोंक में गलत हो गया।
अब देखिए, आपको मालूम था कि जब आप एसटीपी की बात करते हो, S T simple standard temperature pressure नहीं, sewage treatment plant, sewage treatment plant, ठीक है। जरूरी नहीं है कि एक, एक शॉर्ट फॉर्म आपने पढ़ा हो तो केवल वही उसका शॉर्ट फॉर्म हो सकता है, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, इसमें आपको पता था कि पहला प्रोसेस जो चला था वो फिजिकल चला था सर जी, और उसके बाद चला था बायोलॉजिकल। फिजिकल में दो बातें थी। पहले जो हमने किया था इनिशियली, इनिशियली जो फ्लोटिंग डेब्रिस था, फ्लोटिंग डेब्रिस मतलब तैरने वाले पार्टिकल्स, उन्हें हमने सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन से हटा लिया था। और जो आपके ग्रिट और स्मॉल पेबल पार्टिकल हैं जो डूबे रहते हैं, उन्हें हटाने के लिए हमने सेडिमेंटेशन, मतलब ऐसे पार्टिकल जो बैठ सकते हैं, सेडिमेंटेशन करके हटाया गया था। तो गलती में आपने पूरा पढ़ा नहीं कि हम क्या पूछ रहे हैं और किसे हटाने के बारे में पूछ रहे हैं, तो सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन नहीं आएगा पिक्चर में। हालांकि ये पूरा का पूरा ओवरऑल फिजिकल ट्रीटमेंट है सीवेज ट्रीटमेंट का भैया, समझ गए आप लोग। तो पूरा सेंटेंस ठीक से पढ़ना चाहिए था कि हमने किसे हटाने के बारे में हम पूछ रहे हैं। मैं कह रहा हूँ फिजिकल में दो बातें थी, इनिशियली फ्लोटिंग डेब्रिस को हटाया गया था किससे, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन से, और उसके बाद से जो आपके इधर ग्रिट है, स्मॉल सॉइल पार्टिकल स्मॉल जो बैठ सकते हैं, उन्हें सेडिमेंटेशन करके हटाया गया, थर्ड ऑप्शन। उसके बाद देखिए आपकी जो एनसीईआरटी बुक में डायग्राम बना हुआ है, ठीक है, वो कुछ ऐसे बना हुआ है, आपको पता ही है। और ये रहा है लाइट चेन, ये रहा लाइट चेन। ध्यान से देखिए, इनके इनके बीच डाइसल्फाइड बॉन्ड है, इनके इनके बीच डाइसल्फाइड बॉन्ड है, लेकिन इनके और इनके बीच में नहीं है, और इसी का नाम आपका लाइट चेन है। आप ध्यान से अपने बुक अभी सेशन खत्म हो देखिएगा, ये लाइट चेन है, ये लाइट चेन है, और ये हैवी चेन है, ठीक। इसका हैवी चेन की संख्या कितनी है, दो, और लाइट की कितनी है, दो। इसी को आप शॉर्ट फॉर्म में एच टू और एल टू पढ़ते थे। तो इनके इनके बीच डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं है, तो पूछा गया किनके बीच प्रेजेंट है, तो दो हैवी चेन में है, हैवी और लाइट के बीच में है, लेकिन दो लाइट चेन के बीच में नहीं है। तो ए और सी कहाँ आंसर, थर्ड ऑप्शन। अब देखिए कैंसर को डायग्नोज करने के कई आपके तरीके दिए गए। एक तो उसमें बायोप्सी दी गई है, ठीक। बायोप्सी मतलब क्या है कि हमें लगा कि हमारे हाथ में अगर कैंसर है तो हमने इस हाथ वाले टिश्यू को निकाला, सस्पेक्टेड टिश्यू की बायोप्सी कराई, तो ये हो गई बायोप्सी। इसके बाद सीटी, जो आप बोलते हो सीटी स्कैन जिसको बोलते हो, इसको बोलते हैं कंप्यूटेड टोमोग्राफी, क्या है भाई, लेकिन इसमें भी आपका एक्सरे इस्तेमाल होता है, ठीक, एमआरआई तो आपको पता है कि इसमें आप स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड यूज करते हो, जिससे किसी भी टिश्यू या किसी भी बॉडी के ऑर्गन का बहुत ही थ्री डी क्लियर इमेज मिलता है। स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है, और नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। तो ये तो नहीं है भैया। और रेडियोग्राफी तो आप जानते हो भैया, एक्सरे जिसको आप नॉर्मली बोलते हो, नॉर्मली हम क्या बोलते हो, एक्सरे करा लो तो वो रेडियोग्राफी है, और जब आप सिटी स्कैन बोलते हो लेकिन एक्सरे दोनों में इस्तेमाल होता है। तो ए और सी कहाँ मेरा आंसर, फोर्थ आंसर, ठीक है, यूज इन। आप देखिए यहाँ पर दिया गया Entamoeba histolytica is a bacterial parasite in the large intestine, सब कुछ ठीक लिखा, लेकिन ये बैक्टीरियल पैरासाइट नहीं है, ये प्रोटोजोअन पैरासाइट है और ये एमेबॉइड प्रोटोजोअन है, ये आपको पता था क्योंकि प्रोटोजोआ को सीलिएटेड फ्लैजिलेटेड स्पोरोजोअन एमेबॉइड, तो एमेबॉइड प्रोटोजोआ लार्ज इंटेस्टाइन में काज करता है और इसका मैकेनिकल कैरियर हाउस फ्लाई होता है। एंटोमिया काज एमिक डिसेंट्री बिल्कुल सही है, तो ये गलत है, ये सही है। कहाँ मेरा आंसर थर्ड और ये सेकेंड आंसर, मतलब थर्ड आंसर, पहला गलत है तो सही है। उसके बाद अब देखिए ये सवाल आप लोगों का क्यों गलत हो गया, आपने पूरा सेंटेंस देखा नहीं। मैं कह रहा हूं कि ये जिनरा ऐसे हैं माइक्रोस्पोरम ट्राइकोफाइटन और इपीडर्मोफाइटन जो रिंग वर्म को कांच करते हैं, बिल्कुल सही हैं, लेकिन ये बैक्टीरिया के नहीं, ये फन-, फंजाई के जीनस हैं और यही आपका गलत हुआ है बात को। हालांकि पहले ये सेंटेंस सही था, ठीक है, बाद में इसको मैंने ही चेंज कर दिया, हालांकि भाई कुछ ना कुछ तो गलतियां कराएंगे ही आपसे, ठीक है, अपना तो स्टाइल ही कुछ ऐसा है, ठीक है। तो लिखा है many bacteria belong to genera, सब कुछ ठीक लिखा है, लेकिन ये बैक्टीरिया के जेनरा नहीं है, ये फंजाई के जेनरा। बाकी ये तीनों सही हैं कि ring worms are generally acquired from soil और बाइट ड्यूरिंग टॉयल, बिल्कुल सही है। अपीयरेंस ऑफ ड्राई आपको पता है कि चकत्ते पड़ जाते, अलग अलग प्रकार का होता है, दाने भी हो सकते हैं, रिंग में पड़ जाता है। और it is one of the most common infection, बिल्कुल क्यों, क्योंकि ये पैथोजन के संक्रमण से हो रहा है और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट हो रहा है, तो इन्फेक्शियस है। तो भैया ये रहा फर्स्ट आंसर। अब देखिए आपको पता है कि ये एक मिल्क था और इस मिल्क को कर्ड में चेंज करने के लिए आपने L A B that is lactic acid bacteria, जिसको आप लैक्टोबैसिलस कहते हो, तो ये मिल्क को कर्ड बदलता है और इस कर्ड के माध्यम से जो ये बॉडी के शरीर में आता है तो ये और एडिशनल बेनिफिट देता है, ये प्रोहिबिट डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स। एक तो ये, इसके अलावा न्यूट्रिशनल क्वालिटी बढ़ाता है विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा को बढ़ाकर। तो लाइफ के तीन भाव, एक तो इसकी, अब देखिए ये न्यूट्रिशनल बेनिफिट नहीं है, ये है न्यूट्रिशनल बेनिफिट जिसने इसकी न्यूट्रिशन को बढ़ाया कर्ड के, और फिर शरीर में आने के बाद ये प्रोहिबिट डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स, ठीक है। इसलिए देखिए जब भी पेट खराब होता है, पेट, अ, डिसेंट्री हो जाती है, कभी पेट खराब होता है, डॉक्टर कहता है दही खाइए, ठीक है, सारी दही पीजिए, एकदम सादा खाना खाइए, दही पेट के लिए बहुत फायदेमंद होता है भाई। सेकेंड आंसर।
अब देखिए, अब समस्या यह आ गई कि सबसे पहले तो ये मालूम चला कि भाई ये है क्या चीज़, कॉन्जेनिटल डिजीज। देखिए जेनेटिकल बीमारियां, जेनेटिकल डिजीज, ठीक है, जो कि एक पेरेंट से, चाहे मदर से या फादर से, बच्चे में जाइगोट के माध्यम से, आपको पता है कि माँ बाप क्या 23 और इधर से 23 जब यूनाइट करता है तो बनता है जाइगोट, और इसी जाइगोट से एक बच्चे की, एक बड़े व्यक्ति की जीवन यात्रा शुरू होती है। इसका मतलब अगर कोई बीमारी इस जाइगोट में है, इसके जीन या क्रोमोसोम में, तो वही क्रोमोसोम आगे चल करके सभी <coughs> सेल्स में जाएगा और पूरी बॉडी का निर्माण करेगा। तो ऐसी जेनेटिकल बीमारियां जो पेरेंट्स से बच्चे में ट्रांसफ़र हों, और जाहिर सी बात है अगर बच्चे में एम्ब्रियोनिक कंडीशन में आ गया तो बच्चा जब जन्म लेगा तो उस समय तो बीमारी रहेगी रहेगी। तो हम क्या बोलेंगे, ऐसी जेनेटिकल बीमारियां जो माँ बाप से बच्चे को या पेरेंट्स से बच्चे को मिलती हैं और वो सिंस बर्थ प्रेजेंट होती हैं, उन्हें बोल-, बोलते हैं कॉन्जेनाइटल डिजीज। मैं क्या बोल रहा हूँ, ऐसी बीमारी जो जेनेटिकल हो और पेरेंट्स से बच्चे को प्राप्त हो, ठीक, इनहेरिटेड हो, और उसके बाद वो सिंस बर्थ तो होगा ही, उसे बोलेंगे कॉन्जेनाइटल डिजीज। अब मामला फंसा, आपको पता है कि जब मदर को अगर एचआईवी हो तो via placenta, uh, blood in contact या ब्लड ट्रांसफ्यूजन के माध्यम से कभी-कभी इन्फेक्शन फैल जाता है फीटस में भी, और वो बच्चा जन्म लेता है तो वो भी सिंस बर्थ एड्स होता है। लेकिन सिंस बर्थ होना ही केवल कॉन्जेनाइटल की डिफिनीशन नहीं है, इसीलिए आपकी बुक में लिखा है कि AIDS is not a congenital disease. ये आज, आज मैं आपको बता दे रहा हूँ एड्स क्यों नहीं है कॉन्जेनाइटल डिजीज, क्योंकि ये जेनेटिकल नहीं है, इन्फेक्शियस है। पहली बात, मदर से बच्चे में ट्रांसफर हुई है, सिंस बर्थ प्रेजेंट भी है, लेकिन ये जेनेटिकल नहीं है। ये एसेंशियल कंडीशन है कि जेनेटिकल भी होनी चाहिए और बच्चे में ट्रांसमिट होनी चाहिए, सिंस बर्थ प्रेजेंट भी होनी चाहिए, इसलिए एड्स कॉन्जेनाइटल डिजीज नहीं है। ये आपकी बुक में क्यों लिखा है कि AIDS is not a congenital disease, क्योंकि ये जेनेटिकल नहीं है भाई, ये इन्फेक्शन के थ्रू एक मदर से बच्चे को फीटस के थ्रू प्राप्त होती है। तो इज ओनली ए। अब इसमें ए सही है, एक सही है, दैट इज फोर्थ आंसर। ठीक, तो अब आप देख सकते हैं कि ठीक है। तो बच्चों, ये प्यारो, अ, अ, प्यारे बच्चों, हम लोग का सेशन खत्म हुआ। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि सेशन आपको कैसा लगा, और टेस्ट बिल्कुल मत छोड़िए, और जो टेस्ट हो 24 घंटे में सोने से पहले वो पेपर जरूर पूरा कर लीजिए, क्योंकि लगातार आपके टेस्ट लगे हुए हैं। प्यारे बच्चों, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग को एनसीईआरटी की हर लाइन, हर कंसेप्ट, पीवाईक्यू आपको टेस्ट पेपर के माध्यम से प्रोवाइड करिए। बिल्कुल विश्वास रखिए, NEET exam से पहले ही आपको लगेगा कि हमारा सब तैयार है। बस केवल पेपर को पकड़ के चलिएगा, पेपर के सारे सवाल प्रॉपर एक्सप्रेशन चारों ऑप्शन के साथ आपका तैयार होना चाहिए। Okay, thank you, bye bye.